स्वागत है दोस्तों आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में। दोस्तों Jac board के द्वारा दोस्तों आप सभी के लिए दोस्तों यहाँ पर ब्लू प्रिंट जारी हो चुका है, ठीक है। और यह जो ब्लू प्रिंट है दोस्तों, जो आपका एग्जाम होने वाला उसका ब्लू प्रिंट जारी हो चुका। तो इसमें किस तरह का क्वेश्चन दोस्तों आपके एग्जाम में आने वाला सारा डिटेल Jac board यहाँ पर जो निकाल दिया, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, जैसे कि लिखा गया कि प्रथम दो महीनों के लिए, ठीक है, कक्षा एक से बारह तक के परीक्षा वस्तुनिष्ठ होगी, ठीक है। यहाँ पर यानी कि यहाँ पर आपसे का जिस तरह से परीक्षा होगा उसका ब्लूप्रिंट जारी हुआ है। और प्रथम या सिर्फ और सिर्फ दोस्तों दो महीनों के लिए कार्यवंत योजना निम्न प्रकार का है, यानी कि जो दो महीना आपका एग्जाम चलने वाला है दोस्तों अगस्त से लेकर, ठीक है, अगस्त से लेकर नवंबर तक उसका ही ब्लूप्रिंट अभी जारी हुआ। बाकी दोस्तों आपका जो है इसका दो महीना बाद फिर से आपका ब्लूप्रिंट जारी होगा। तो यहाँ पर दोस्तों क्लास वन के लिए जो भी बच्चे क्लास वन में पढ़ते हैं उसका पांच क्वेश्चन आएगा, हालांकि तो आप वन में है नहीं, ठीक है। यहाँ पर क्लास टू के लिए है, ठीक है, उसी प्रकार से क्लास थ्री से फाइव है, क्लास सिक्स से एट। तो आपका क्लास सिक्स से जो एट तक के जो विद्यार्थी है दस क्वेश्चन रहेगा, चार मार्क्स, यानी कि एक क्वेश्चन पर आपको चार मार्क्स मिलेगा। अब बारी आता है दोस्तों कि आपका जो क्वेश्चन है आपका किस प्रकार का रहेगा, ऑब्जेक्टिव रहेगा कि सब्जेक्टिव रहेगा, उसका डिटेल डिटेल में दोस्तों आपका Jac board जो है यहाँ पर ब्लूप्रिंट जारी हुआ। और साथ में दोस्तों आपका पहला सप्ताह में किस प्रकार से एग्जाम होगा, उसका किस तरह से नंबर आएगा, सभी जानकारी देने वाले वीडियो में। वीडियो दोस्तों शेयर नहीं किया दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए, लाइक नहीं किया लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर लीजिएगा, ठीक है। क्लास नाइन से ट्वेल्व भी दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ गया है कि सोलह क्वेश्चन रहेगा और एक क्वेश्चन पर आपको ढाई नंबर मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा जानकारी दिया है, अगर इसको हम नीचे की ओर स्क्रॉल करते हैं उसमें दोस्तों बहुत बड़ी जानकारी, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों क्लास वन टू थ्री है तो इसको हम लोग स्क्रॉल करते हैं, फोर फाइव सिक्स है इसको हम लोग स्क्रॉल करते हैं, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों हम लोग पकड़ते हैं क्लास एट को। तो क्लास एट में जो भी विद्यार्थी है उनका दोस्तों फर्स्ट वीक में साइंस एंड इंग्लिश का एग्जाम होगा, यहाँ पर पंद्रह क्वेश्चंस का, ठीक है, जिसमें से दस ऑब्जेक्टिव रहने वाले हैं, दो नंबर का ऑब्जेक्टिव रहेगा और पाँच दोस्तों सब्जेक्टिव रहेगा जो कि चार नंबर का रहने वाला, ठीक है। यहाँ पर देख लीजिए आपका जो प्रथम वीक में साइंस एंड इंग्लिश का एग्जाम होगा, पंद्रह क्वेश्चन टोटल रहेगा, जिसमें दोस्तों दस ऑब्जेक्टिव आपका रहेगा और पाँच आपका सब्जेक्टिव रहेगा, ठीक है। आपको चालीस नंबर का टोटल एग्जाम रहने वाला और यहाँ पर दोस्तों पचहत्तर मिनट आपको जो है समय दिया जाएगा, ठीक है। उसी प्रकार से सेकेंड वीक में देखें तो सोशल साइंस, साइंस यहाँ पर सोशल साइंस है, संस्कृत है, ठीक है, और अदर लैंग्वेज है, तो उसी प्रकार से यहाँ पर भी उसका टर्म एंड कंडीशन रहने वाला, ठीक है। फोर्थ वीक में दोस्तों उसी प्रकार से आपका दिया गया। उसके बाद दोस्तों हम लोग नीचे की ओर स्क्रॉल करते हैं और क्लास नाइन में आते हैं, ठीक है। तो क्लास नाइन में दोस्तों फर्स्ट वीक में आपका मैथ का एग्जाम होगा सिर्फ और सिर्फ, जिसमें सोलह क्वेश्चन रहने वाला है, जिसमें दोस्तों दस ऑब्जेक्टिव रहेगा जो कि दो नंबर का रहने वाला, ठीक है। दो सब्जेक्टिव दोस्तों दो नंबर ये रहेगा और दो सब्जेक्टिव आपका तीन नंबर का रहने वाला और दो सब्जेक्टिव आपका पाँच नंबर का रहने वाला, ठीक है। टोटल नंबर भी दोस्तों आपका चालीस रहने वाला है। समय दोस्तों आपको ज़्यादा मिलेगा, यानी कि डेढ़ घंटा मिलने वाला, ठीक है, यानी कि नब्बे नब्बे मिनट मिलने वाला, ठीक है। सेकेंड वीक में दोस्तों साइंस का एग्जाम होगा, उसी प्रकार से इसका भी कैटेगरी है, जिस प्रकार से आपका यहाँ पर क्या था मैथ था, ठीक है, उसी प्रकार से।
थर्ड वीक में दोस्तों इंग्लिश और हिंदी का एग्जाम होगा। उसी प्रकार से आपका जो इस तरह से मैथ था, मैथ का जो आपका प्रॉपर्टीज है, जिस तरह से एग्जाम होना है, ठीक है, उसी प्रकार से आपका इंग्लिश और हिंदी का। सोशल साइंस में भी दोस्तों आपका उसी प्रकार से होगा, जो कि फोर्थ वीक में इसका एग्जाम लिया जाना है, ठीक है। अब बारी आता है दोस्तों Class 10 का। तो Class 10 का दोस्तों जो पहला सप्ताह में एग्जाम होगा मैथ का होगा, 16 क्वेश्चन रहने वाला, 10 ऑब्जेक्टिव रहेगा, 2 सब्जेक्टिव रहेगा 2 नंबर का, 2 सब्जेक्टिव रहेगा 3 नंबर का, 2 सब्जेक्टिव रहेगा 5 नंबर का। टोटल क्वेश्चन दोस्तों 16 रहने वाला है, ठीक है, एक सब्जेक्ट में। और यहाँ पर एग्जाम का जो पूरा नंबर है 40 रहने वाला है और यहाँ पर आपको समय दिया जाएगा 90 मिनट। आपको दोस्तों यहाँ पर जो एग्जाम होगा उसको दोस्तों एग्जाम दीजिएगा, क्योंकि आपका इंटरनल असेसमेंट में दोस्तों यही आपका जो एग्जाम हो रहा है आपको 20 नंबर दिला, दिलाने वाला, ठीक है। तो कैसे भी करके आपको एग्जाम में शामिल होना ताकि आपका जो 20 नंबर जो है प्राप्त हो सके। उसी प्रकार से दोस्तों सेकेंड वीक में साइंस का एग्जाम होगा, थर्ड वीक में इंग्लिश और हिंदी का एग्जाम होगा, सेम कंडीशन है, 40 नंबर का होगा, डेढ़ और डेढ़ घंटा का होगा, ठीक है। अब बात आता है दोस्तों क्लास 11 का। तो यहाँ पर जो भी बच्चे आर्ट्स से कॉमर्स के साइंस के, तो यहाँ पर देख लीजिए, ठीक है। फर्स्ट वीक में दोस्तों फिजिक्स का होगा, हिस्ट्री और यहाँ पर ऐसे ऐसे यहाँ पर आपका जो अकाउंट में का होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो आपका साइंस वाला है उसका फिजिक्स है, आर्ट्स का हिस्ट्री है और कॉमर्स का अकाउंट्स में का एग्जाम है, ठीक है। उसी प्रकार से आपका दोस्तों यहाँ पर 16 क्वेश्चन रहने वाला, 10 आपका ऑब्जेक्टिव रहेगा 2 नंबर का, ठीक है, 2 सब्जेक्टिव 2 नंबर का, 2 सब्जेक्टिव रहेगा आपका 3 नंबर का, 2 सब्जेक्टिव आपका रहेगा 5 नंबर का। टोटल क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर रहेगा 16। नंबर की बात करें तो 40 नंबर, डेढ़ घंटा का समय मिलेगा। सेकेंड वीक में दोस्तों केमिस्ट्री रहेगा, जियोग्राफिक रहेगा और वीएसटी रहेगा, ठीक है। यहाँ पर आप सभी का जिस प्रकार से जो भी कैटेगरी में आप शामिल है, चाहे तो आप साइंस में, आर्ट्स में या कॉमर्स में, तो आपका उसी प्रकार से एग्जाम होना है, ठीक है। अब नेक्स्ट है दोस्तों थर्ड वीक, जो कि थर्ड वीक में दोस्तों यहाँ पर बायोलॉजी है, मैथ है और इकोनॉमिक्स का एग्जाम है, ठीक है। तो जो भी बच्चे अगर आप साइंस में बायोलॉजी लिए बायोलॉजी का एग्जाम होगा, मैथ लिए मैथ का होगा, एटीपी लिए इसका एग्जाम होगा, चाहे तो आप इकोनॉमिक्स का एग्जाम होगा, जिस भी में है उसी का एग्जाम होगा। ऐसा कि नहीं कि क्लास 11 का जो हर एक सब्जेक्ट का एग्जाम देना, जो स्ट्रीम चुने उसी स्ट्रीम में से आपका जो एग्जाम यहाँ पर देना होगा, ठीक है। अब नेक्स्ट बात आता है दोस्तों यहाँ पर क्लास 12 का। तो क्लास 12 का भी दोस्तों कुछ इसी प्रकार से जैसे कि क्लास 11 का था। सबसे पहले फिजिक्स है, हिस्ट्री है और अकाउंट्स में का एग्जाम है, ठीक है। यहाँ पर भी 16 क्वेश्चन रहेगा, 10 ऑब्जेक्टिव, 2 सब्जेक्टिव, 2 नंबर का, 2 सब्जेक्टिव 3 नंबर का, 2 सब्जेक्टिव 5 नंबर का। टोटल क्वेश्चन 16 रहेगा और 40 नंबर का रहेगा, ठीक है। नब्बे, नब्बे मिनट का समय आपको दिया जाएगा। तो आपको दोस्तों इस यहाँ पर पूरा जानकारी आपको प्राप्त हो चुका है। तो अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगता है, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। और मिलेंगे दोस्तों हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।